इस प्राइवेट व्हीकल के नंबर प्लेट के अंदर आपको कई सारी अल्फाबेट्स, नंबर्स, स्टिकर्स और अलग-अलग डिजाइन ट्रेड्स देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन इनका मीनिंग क्या है चलो समझते हैं। सबसे पहले ये स्टिकर वाला पार्ट जहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है, ये क्रोमियम बेस्ड अशोका चक्र। ये किसी होलोग्राम स्टिकर की तरह होता है जिसे हर कोई मैन्युफैक्चर नहीं कर सकता और काफी डिटेल चीजें इसके अंदर होती है जिसके वजह से इसकी डुप्लीकेशन के अंदर भी डिफिकल्टीज आती है। ये स्टिकर वही लोग लगा सकते हैं जिनके पास में प्रॉपर लाइसेंसेस एंड परमिशंस है और इसके लिए एक सिक्योरिटी फीचर ये होता है। इस स्टिकर के नीचे IND लिखा होता है जो India का इंटरनेशनल सीरियल नंबर है। सपोज कोई इंडियन कार एक्सपोर्ट होती है as an private exported unit जो किसी पर्सनल यूज के लिए किसी ने इंपोर्ट की हो, तब ये IND number plate India से ये गाड़ी आई हुई है ये रिकग्नाइज कराता है जब तक वहां पर registration नहीं होता या फिर एज एन शो कार भी अगर इसे ले जाया जाए तो। इस IND के नीचे ही हमें देखने के लिए मिलता है एक यूनिक सीरियल नंबर। ये जो यूनिक सीरियल नंबर होता है ये लेजर एज्ड होता है जिसकी वजह से नॉर्मल कपड़े से इसे मिटाया नहीं जा सकता, पेंट थिनर वगैरह से भी ये जाएगा नहीं, ये मेटल के अंदर इंग्रेव्ड है जिसकी वजह से इसे मिटाना काफ़ी डिफिकल्ट होता है। और इसके बाद में जो बड़े वाले letters एंड अल्फाबेट शुरू होते हैं वो हमारे रीजन को और गाड़ी के यूनिकनेस को आइडेंटिफाई करने के लिए होते हैं। पहले जो दो letters है वो किसी भी स्टेट को आइडेंटिफाई करते हैं और ऑलमोस्ट सभी लोगों को इसके बारे में पता होगा। एम एच यानी महाराष्ट्र, एच आर यानी हरियाणा, डब्ल्यू बी यानी वेस्ट बंगाल, डी एल यानी दिल्ली, ऐसे ये कोड्स होते हैं। इसके बाद में जो दो नंबर्स होते हैं वो डिनोट करते हैं वहां के स्पेसिफिक रीजन, डिस्ट्रिक्ट या आरटीओ को। वैसे दोस्तों जनरली एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है, लेकिन अगर हम किसी अर्बन एरिया के अंदर जाए, बड़ी सिटी के अंदर जाए जहां पर बहुत ज़्यादा संख्या में व्हीकल्स होते हैं, तो वहां पर ये आरटीओ लेवल पे पहुंच जाते हैं जहां पर हर आरटीओ एक छोटे जियोग्राफिकल रीजन को ही संभालता है क्योंकि ऑलरेडी वहां पर बहुत व्हीकल्स होती है। फॉर एग्जाम्पल साउथ मुंबई में M H zero one code शुरू होता है, फिर अगर आप ऊपर जाते हो थोड़ा कुर्ला रीजन के पास में तो वो जीरो टू हो जाता है और धीरे धीरे फिर वो zero three, zero four, zero five करते करते जो है अलग अलग आरटीओ रीजन के अंदर फैल जाता है। इसके बाद में जो दो letters होते हैं ये है सीरीज कोड। अब दोस्तों ये दो अल्फाबेट्स भी हो सकते हैं या कभी-कभी एक सिंगल अल्फाबेट भी हो सकता है, लेकिन ये अल्फाबेट्स ही होते हैं। ये बेसिकली एक सीरीज में जब शुरू होते हैं तो उसके बाद के चार कोड जो है वो यूनिक होते हैं, लेकिन ये कोड उस टाइम पे सिमिलर रहता है। जब कोड और बाद वाला नंबर मिलता है तब जाकर एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन बनता है। और यही जो लास्ट के चार डिजिट्स है ये सबसे ज्यादा यूनिक एक अल्फा न्यूमेरिक कॉम्बिनेशन कोड होता है जो गाड़ियों को दिया जाता है। और जब जनरली हम बात करते हैं किसी कार को आइडेंटिफाई करने की, स्पेशली अगर चालान वगैरह कटना है, तो ये लास्ट के जो सीरीज है और जो फोर डिजिट अल्फा न्यूमेरिक कोड है यही जनरली सबसे ज़्यादा काम में आता है। और ये था हमारे नंबर प्लेट्स के बारे में। मैं इसके साथ में एक छोटी कॉम्बिनेशन वीडियो भी बना रहा हूँ जहाँ पर मैं देश के अंदर के अलग-अलग नंबर प्लेट्स को एक्सप्लेन भी करूंगा, तो वो वीडियो भी जाकर आप देख सकते हो। बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में।